बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel ShuklaStudyPoint में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो के अंतर्गत हम लोग बात करेंगे prachin itihas अर्थात Ancient history के लिखित मॉडल पेपर के बारे में। लिखित मॉडल पेपर कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि जिनकी परीक्षाएं आपकी, किसी की परीक्षा लिखित होनी है और किसी विश्वविद्यालय की परीक्षा ऑब्जेक्टिव होनी है, तो खास करके ये मॉडल पेपर होगा लिखित वालों के बच्चों के लिए। लेकिन आपको बता दें कि ऑब्जेक्टिव वाले छात्र छात्राएं हमारे इस वीडियो से भी लाभान्वित होंगे। तो चाहे आपकी परीक्षा लिखित हो चाहे आपकी परीक्षा ऑब्जेक्टिव हो, दोनों के छात्र छात्राएं इस वीडियो को देख करके लाभ उठा सकते हैं और अच्छी जानकारी यहाँ पर देने का प्रयास किया जाएगा। तो चाहे आपकी परीक्षा ऑब्जेक्टिव है चाहे लिखित है, दोनों छात्र छात्राएं अगर आप हैं, आपकी परीक्षा चाहे लिखित है चाहे ऑब्जेक्टिव है, बार बार यही बोल रहा हूँ, तो आप देख सकते हैं इस वीडियो को। ओके, तो prachin itihas के बारे में बात करेंगे, Ancient history के बारे में चर्चा करेंगे। ये लिखित मॉडल पेपर है, लेकिन इसमें जो उत्तर बताया जाएगा, जिसमें जानकारी जो दी जाएगी, वहाँ से ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न बहुत ज़्यादा आपके फंसेंगे। ओके, बीए प्रथम सेमेस्टर अर्थात B.a 1st Semester के छात्र छात्राओं हेतु यह लेक्चर पूर्ण रूप से समर्पित होगा और ऐसे ही प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे लिखित वालों, तो ये बात आप ध्यान रखेंगे। ऑब्जेक्टिव वालों के लिए बीच बीच में बताते रहूँगा कि कैसे कैसे आपके प्रश्न बनेंगे। ओके, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को इसमें हमने रखने का प्रयास किया है और उसके उत्तर भी साथ साथ हम चर्चा करेंगे। ओके, आइए चलते हैं और समझते हैं आखिरकार। तो 2022-23 जो आने वाली आगामी परीक्षा है उनके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला लेक्चर। ठीक, चलिए प्रारंभ करते कक्षा को बिना समय गंवाए हुए आसानी से एक एक मुद्दे को समझते हुए चलते हैं। बीए प्रथम सेमेस्टर 2022 prachin itihas प्रश्न पत्र का नाम आपके है भारत एवं विश्व की प्राचीन सभ्यताएं, ये आपके पेपर का नाम है। जब आप prachin itihas आप लेंगे, जैसे कि जब आप prachin itihas लेंगे बीए प्रथम सेमेस्टर में है अगर आप, और आपने बीए में एडमिशन लिया, उसमें आपने prachin itihas को लिया, तो इतिहास में अगर आपने prachin itihas चुना तो आपको पढ़ना क्या पड़ेगा, भारत एवं विश्व की जो प्राचीन सभ्यताएँ हैं उनको आपको पढ़ना पड़ेगा। इसको अंग्रेजी में कहा जाता है early civilization, early civilization of India and world. ठीक है, अब भारत की कौन कौन सी सभ्यताएं रही, तो भारत में आपको पता होगा जैसे कि आपकी सिंधु घाटी सभ्यता रही है। ठीक है, तो सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में और उसकी संस्कृति के बारे में हमको देखना है, सिविलाइजेशन और संस्कृति के बारे में। जैसे आप देखेंगे जो है सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में जानते हैं, उससे पहले आप भारतीय संस्कृति को देखेंगे, वेद वेद वगैरह, वेदांग क्या है, उत्तर वैदिक काल, ऋग वैदिक काल, इन सभी से प्रश्न आते रहेंगे। ओके, और हड़प्पा हो गया, मोहनजोदाड़ो, सिंधु घाटी, इन सभी से प्रश्न आपके आते हैं। ऋग वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल, ठीक, तो यहाँ से भी प्रश्न आते हैं। महाकाव्य युग क्या है, यहाँ से भी प्रश्न आते हैं आपके। तो इस प्रकार से भारतीय चीज़ें हो गई। उसके बाद में जो भाग आपका बा होता है, इसी में भाग आ जो होता है प्राचीन भारतीय संस्कृतियाँ और भाग बा विश्व की प्राचीन सभ्यताएं। क्योंकि भारत की जो प्राचीन संस्कृतियाँ हैं उसको हम पढ़ेंगे पेपर, मतलब कि भाग वन के अंदर किसी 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 विश्वविद्यालय में उसी को पेपर वन बता दिया गया है, और किसी किसी विश्वविद्यालय में केवल एक ही पेपर होगा, भाग वन और भाग टू दोनों को समाहित करके बनाया जाएगा। विश्व की प्राचीन सभ्यताएं, तो विश्व की प्राचीन सभ्यताओं से भी जो है प्रश्न कैसे बनते हैं, जैसे कि सुमेरन सभ्यता हो गई उसमें, और मिस्र की सभ्यता हो गई, बेबीलोनिया की सभ्यता हो गई, ठीक है, ये सब सभ्यताएं, असीरियन सभ्यता हो गई, और उसके बाद में आपकी जो है सांग युगीन सभ्यता हो गई, जिसको आप जो है चीन की जो सभ्यता है उसको जानते हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें को हम समझेंगे, ओके। तो ये जो है विश्व स्तर पर है, तो सांग युगीन हो गया, हन वंश, इन सभी के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे तो आपकी परीक्षा ऑब्जेक्टिव है तो भी, लिखित है तो भी यहाँ से बहुत अधिक मात्रा में आपके प्रश्न फंसेंगे। और आपको ये भी बता दूँ कि आप ये मत परेशान होइए कि पेपर का नाम क्या है। पेपर का नाम आपके भारत एवं विश्व की प्राचीन सभ्यताएं हैं, ये आपको देखना पड़ेगा। उसमें आ और बा कटा हुआ है, आपके सीरीज वगैरह देखेंगे तो उसमें आपको मिल जाएगा, लेकिन उससे कोई मतलब नहीं है, आपको पढ़ना यही है और प्रश्न ऐसे ही आपके एग्जाम में आएंगे। ओके, पेपर देखेंगे भाई, पेपर आपका जो है मॉडल पेपर 2022 का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रखे गए इसमें। आप देखते हैं पेपर का आपका जो कैटेगराइजेशन होगा लिखित वालों, खंड आ, बा और सा, तीन खंडों में आपका पेपर बटा हुआ होगा। अब आ से कैसे प्रश्न पूछे जाएंगे, बा से कैसे, इनको मैं दिखाने का प्रयास करता हूँ। हालांकि एक विश्वविद्यालय का लिखित पेपर हुआ था, उसका जो है पेपर हमने भी आपके समक्ष साझा कर दिया है, उसको भी देख लीजिएगा और ये भी देख लीजिएगा। और इससे पहले लिखित मॉडल पेपर हमने और दे दिया है, उसको भी देख लीजिएगा। ओके, ये सभी प्रश्न यहाँ पर आपको करने अनिवार्य होंगे। अति लघुत्तरीय टाइप के इसमें दस प्रश्न हमने रखे हैं, लघुत्तरीय टाइप के हमने इसमें आठ रखे हैं, जिनमें से पाँच करने हैं आपको। ओके, और इसी प्रकार से हमने यहाँ पर पाँच प्रश्न दीर्घ उत्तरीय के रखने हैं, हालांकि एग्जाम से चार ही आ जाएगा आपके, लेकिन पाँच रखा है, उनमें से आपको दो प्रश्न करने हैं। तो आठ से यहाँ पर पाँच करने हैं और यहाँ पर दस के दस करने हैं, तो दस पाँच पंद्रह दो सत्रह प्रश्न आपको यहाँ पर करने हैं। ओके, देखते हैं भाई प्रश्न क्या है। पचास शब्दों में आपको लिखना है अति लघुत्तरीय प्रश्नों को, और लघु उत्तरीय प्रश्नों को दो सौ शब्दों में, और दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को आपको पाँच सौ शब्दों में लिखने के लिए बोलेगा। ओके, चलिए पहला प्रश्न आपके समक्ष है, सिंधु सभ्यता का विस्तार कहाँ तक था? सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार कहाँ तक था आपसे पूछ रहा है। तो आप क्या लिखेंगे भाई, हड़प्पा संस्कृति या सिंधु घाटी सभ्यता एक ही बात है। तो आपसे पूछेगा कि जो है कहाँ तक था, तो आप लिखेंगे कि हड़प्पा संस्कृति का केंद्र स्थल क्या रहा है। तो भाई केंद्र स्थल में आपका पंजाब, सिंध ये मुख्य रूप से रहे हैं। पंजाब का एरिया और सिंध, जो ये सिंध नदी के, सिंधु नदी है उसके आसपास का जो एरिया है, सिंध वाला प्रांत पाकिस्तान में कुछ पड़ता है, तो मतलब वो चीज़, ठीक है। और सिंधु घाटी में बात की जाए तो हड़प्पा संस्कृति के केंद्र कौन रहे भाई? हड़प्पा संस्कृति केंद्र पंजाब और सिंध रहे हैं। और सिंधु घाटी की बात की जाए तो सिंधु घाटी में आ, भी यही रहा है, सिंधु घाटी में भी यही रहा। और उसके बाद में आ, और यहीं से इसका विस्तार बात की जाए तो सिंधु घाटी से मतलब कि सिंध से और पंजाब से अगर विस्तार देखें इसका दक्षिण में, तो दक्षिण से और पूरब, तो दक्षिणी और पूर्वी दिशा में इसका विस्तार हुआ है वहाँ से ऊपर से, ठीक है। तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि हड़प्पा संस्कृति के अंतर्गत आप देखेंगे पंजाब आ गया आपका, ठीक है, पंजाब हो गया और सिंध का पूरा का पूरा प्रांत हो ही गया। और जो है बलूचिस्तान जो आज का पाकिस्तान में है तो वो बलूचिस्तान के भाग ही नहीं बल्कि आप देखेंगे तो गुजरात भी इसी के अंतर्गत आता है। और उसके बाद में राजस्थान हो गया आपका, हरियाणा भी हो गया आपका, कुछ कुछ आ जाता है। और पश्चिम मतलब पश्चिमी उत्तर प्रदेश के जो है लगभग सीमा जो सीमांत इलाके हैं वो सब के सब आ जाते हैं। तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश का भी आधा ज़्यादा एरिया जो है वो कहाँ तक पहुँचता है मेरे प्यारे दोस्तों, वो सब सिंधु घाटी सभ्यता के अंतर्गत आते हैं। तो सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार उत्तर में जम्मू से लेकर के दक्षिण में नर्मदा के मुहाने तक और पश्चिम में बलूचिस्तान के मकरान समुद्र तट तट से लेकर के उत्तर पूर्व में मेरठ तक फैला हुआ था। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। और समूचा क्षेत्र जो था यह त्रिभुज के आकार का था। जो विस्तार है इसका सिंधु घाटी सभ्यता का वो त्रिभुजाकार है। कैसा भाई? त्रिभुजाकार है। और इसका पूरा क्षेत्र लगभग कितने जो है क्षेत्रफल में फैला हुआ है, तो इसका जो है बारह लाख निन्यानबे हज़ार छः सौ वर्ग किलोमीटर में जो है इसका क्षेत्रफल फैला हुआ। कितने में भाई? बारह लाख निन्यानबे हज़ार छः सौ वर्ग किलोमीटर में पूरा का पूरा क्षेत्रफल जो है इसका विस्तार है। तो आपसे ऑब्जेक्टिव में प्रश्न पूछेगा कि सिंधु घाटी सभ्यता का क्षेत्र लगभग कितना है, तो बारह हज़ार नौ सौ मतलब बारह लाख नौ हज़ार मतलब बारह लाख निन्यानबे हज़ार छः सौ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। आपसे पूछेगा सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार किस आकार का है, त्रिभुजा आकार का है। आपसे पूछेगा किन किन इलाकों में फैला हुआ, आपको ऑप्शन ए में देगा गुजरात, बी में देगा आपका पंजाब, सी में देगा सिंध और डी में देगा इनमें से सभी। तो क्या लगाएंगे? इनमें से सभी। ऐसे आपसे प्रश्न पूछेगा। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। और बात की जाए लगभग अगर बारह लाख मतलब निन्यानवे हज़ार छः सौ वर्ग किलोमीटर का जो एरिया है इस क्षेत्र में बात की जाए तो पाकिस्तान से बड़ा ही एरिया लगभग आता है। प्राचीन मिस्र और मेसोपोटामिया से भी बड़ा सिंध का इलाका रहा है, ये बात भी ध्यान रखेंगे। और ईसा पूर्व तीसरी और दूसरी शताब्दी की बात की जाए तो उसमें संसार में किसी भी संस्कृति का क्षेत्र हड़प्पा संस्कृति के क्षेत्र से बड़ा नहीं था, अर्थात सबसे बड़ी आपकी हड़प्पा सभ्यता ही निकल करके आई थी। एक मूवी है आपकी मोहनजोदाड़ो, अगर कभी आपको इतिहास में जानने की इच्छा हो तो उस मूवी को देख लीजिएगा, थोड़ा बहुत इतिहास के बारे में आपको प्राचीन इतिहास के बारे में जानकारी मिल जाएगी, किस प्रकार से सभ्यता थी वहाँ पर, कैसे कैसे क्या क्या व्यापार होता था, छोटे गांव के लोग जो है बड़े शहर में व्यापार के लिए जाया करते थे, ये सब चीज़ें आप उसमें देख लेंगे। ओके, तो क्लियर होगी बातें। तो ये इस प्रश्न का उत्तर हुआ आपका। अगला वीडियो जो है अगला प्रश्न देखते हैं भाई। अगला प्रश्न दूसरा नंबर, सिंधु घाटी की सभ्यता की मूर्तियों की विशेषता बताइए। प्रश्न क्या है कि सिंधु घाटी सभ्यता की, प्रश्न आपसे पूछा गया सिंधु घाटी सभ्यता की मूर्तियों की विशेषता बताइए भाई। मूर्तियों की विशेषता आपसे पूछ रहा है, सिंधु घाटी सभ्यता की मूर्तियों की विशेषता बताइए। तो आप लिखेंगे कि सिंधु प्रदेश तथा हड़प्पा की कुछ मूर्तियां बड़ी कलात्मक और कल्पनापूर्ण हैं। अर्थात कल्पना अगर की जाए उसकी तो कल्पना को करके जो है लोगों ने उसकी मूर्तियों को बनाई थी। बड़ी ही कलात्मक है, बड़ी ही अच्छी मूर्तियां हैं। कला के मामले में देखेंगे तो ठीक ठाक हैं। और ये पत्थर की मूर्तियां जो है जो है आपको कम संख्या में मिलेंगी यहाँ पर। मोहनजोदाड़ो में जो है खिलकड़ी का बना हुआ पुरुष का धड़ भी आपको देखेंगे।
तो मिला हुआ है। तो यहाँ पर आप लिखेंगे कि पत्थर की मूर्तियाँ अल्प संख्या में प्राप्त हुई हैं। मोहनजोदड़ो में खिलकड़ी का बना हुआ पुरुष का धड़ जो है मिला हुआ है। और या इस पुरुष की बात की तो इस पुरुष में दाढ़ी जो है दिखाई पड़ती है, दाढ़ी भी रखे हुए है पुरुष और ओंठ के ऊपर का भाग जो है साफ किया गया है और दाएँ हाथ पर ताबीज बंधा हुआ है इस पुरुष के, नेत्र जो है उन्मीलित है और दृष्टि नासिका पर स्थित है और मूर्ति का जो अधोभाग है वो क्या हुआ है, टूटा हुआ है, खंडित है। और सिलखड़ी निर्मित दूसरी मूर्ति मोहनजोदाड़ो में प्राप्त हुई है। और ये मूर्ति बात की जाए तो घुटनों को ऊपर की ओर मोड़ करके बैठी हुई है, हाथ घुटनों पर स्थित है, नाक और मुख की जो आकृति है वो लंबी थोड़ी सी बनाई गई है, नुकीली दाढ़ी का मतलब कि जो दाढ़ी बनी है वो नुकीली है। और आँखों की बात की जाए तो आँखों पर सीपी अथवा पत्थर की जो है पच्चीकारी युक्त जो है पदार्थ वहाँ पर लगा दिया गया है और स्त्रियों की भी कुछ आकृतियाँ वहाँ पर मिली हैं। तो आप इस प्रकार से सिंधु घाटी की सभ्यता की मूर्तियों की विशेषताएँ आप बता सकते थे, जो कि हमने आपको बता दी। ओके, अगर आपको इन सभी की वीडियो आपको लिखित फॉर्म में चाहिए, अगर ऑब्जेक्टिव फॉर्म के जितने भी प्रश्न पड़े हुए हैं तो महासंग्राम वीडियो हमारे चैनल पर पहले से उपलब्ध है, तो महासंग्राम वीडियो आप देख लीजिएगा, उसमें सभी प्रश्नों के उत्तर को हमने बता दिया है। ठीक, तो आप वो देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता की सड़कों पर संक्षिप्त प्रकाश डालिए। हड़प्पा सभ्यता की सड़कों पर जो है प्रश्न क्या है, हड़प्पा सभ्यता की सड़कों पर संक्षिप्त प्रकाश डालिए। तो हड़प्पा संस्कृति की सड़कों पर संक्षिप्त प्रकाश कैसे डाला सकता है, देखिएगा भाई। तो हड़प्पा सभ्यता की बात की जाए तो हड़प्पा सभ्यता में प्रत्येक नगर सड़कों द्वारा कई भूखंडों में क्या हुआ था, बटा हुआ था। और सड़कें जो थीं वो सीधी होती थी यहाँ की। सबसे खास बात क्या है कि सड़कें यहाँ की क्या हैं, एकदम से सीधी होती थी, एक दूसरे को सड़कें जो थी वो समकोण पर काटा करती थी। समकोण मतलब कि एकदम सीधी सीधी थी, ऐसे कटान थी एकदम से समकोण पर। जिस प्रकार से एक जानते रहे कि चार जो है रोड आकर के एक स्थान पर मिल रही, वहीं वहीं पर समकोण। समकोण माने होता है नब्बे डिग्री का अंश बना करके सड़कें काट रही थी, मतलब एकदम सीधी सीधी सड़कें उस समय बनी थी हड़प्पा में। और आश्चर्यजनक बात यहाँ पर यह है कि ये सारी सड़कें जो थी वो मिट्टी की बनी थी। किसकी बनी थी भाई? तो सड़कें जो थी वो सारी की सारी सड़कें मिट्टी की बनी थी। फिर भी इनकी सफाई का बड़ा ध्यान सड़कों का रखा जाता था उस समय। और इन पर स्थान स्थान पर रखे हुए मिट्टी के पात्र जो है सड़कों के किनारे मिले थे और उसमें पात्रों और जो है पीपों में कूड़ा जमा किया जाता था या फिर सड़कों के किनारे स्थान स्थान पर जो है खुदे गड्ढे में जो है उस कूड़े को जो है जो है बुहार करके वहीं पर डाल दिया जाता था, ताकि जो है कोई सड़क पर क्या ना हो भाई, सड़क पर जो है खरपतवार ज़्यादा इकट्ठा ना हो, सड़क साफ रहे, चिकनी रहे एकदम से, ताकि कोई दिक्कत ना हो सड़क में। और सड़क इस प्रकार से वहाँ की थी, एकदम से जो है समकोण प्रकार की थी, एकदम सीधी थी और सड़क के किनारे किनारे जो है नालियाँ बनी हुई थी जिन जो ढकी हुई थी। इस प्रकार से जो है पूरा का पूरा जो है माहौल बटा हुआ था। सड़क जो थी, अभी सड़क मान लेते जा रही तो इसके इस तरफ जो है जो है किसी का घर बना हुआ तो सड़क के तरफ उसका मुहारा था, फिर इधर बना हुआ था और फिर इधर बना हुआ था, फिर इधर से कोई सड़क गई थी, इसके इधर पे ये घर बना हुआ था, फिर इधर ये जैसे एक प्रकार से आवास विकास वगैरह की कॉलोनी में आप देखेंगे तो जिस प्रकार से बसाई हुई होती है, ठीक इसी प्रकार से आप सीधी सीधी सड़कें आरसीसी लगी जैसे आस देख देखते होंगे कभी कभी बड़े बड़े शहरों में जो आवास विकास का एरिया होता है वहाँ पर, ठीक। तो ठीक इसी प्रकार से हड़प्पा सभ्यता की सड़कें जो थी वो बनी हुई थी, बड़ी काबिल तारीफ सड़कें हैं, ये बात भी ध्यान रखेंगे। ओके, तो ऐसे आप लिख सकते थे और चित्र जरूर बना दीजिएगा, ऐसा चित्र आप समझा दीजिए कि ऐसे सड़कें बनी हुई थी। ठीक, आगे समझते हैं तीसरा नंबर प्रश्न क्या है, हड़प्पा सभ्यता की सड़कों पर, ये तो हो गया। चौथा नंबर प्रश्न देखेंगे भाई, चौथा नंबर आपका प्रश्न है कि वैदिक कालीन न्याय व्यवस्था पर टिप्पणी लिखिए। वैदिक कालीन न्याय व्यवस्था पर टिप्पणी लिखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। वैदिक कालीन न्याय व्यवस्था पर टिप्पणी लिखने के लिए आपसे पूछा जा रहा है, तो आप लिखेंगे कि जो है न्याय व्यवस्था में लिखेंगे कि वैदिक कालीन न्याय व्यवस्था, हेडिंग डाल करके लिखेंगे। अब उसमें हेडिंग में लिखेंगे न्याय व्यवस्था और आगे लिखेंगे क्या कि ऋग्वेद से तात्कालीन न्याय व्यवस्था के विषय में अत्यंत अल्प जानकारी हमको प्राप्त होती है, क्योंकि उसका कोई स्रोत जो है सही तरीके से नहीं मिला है, लेकिन जहाँ तक मिला है उसके बारे में मैं आपको बताने का प्रयास करता हूँ। ऋग्वेद में बात की जाए तो कानून के लिए धर्मन शब्द का प्रयोग जो है हम लोगों को मिलता है। न्याय व्यवस्था का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता था भाई? राजा होता था। और उसकी सहायता के लिए कौन होता था? पुरोहित एक रखा जाता था। और गांव की बात की जाए तो ग्राम के न्यायाधीश को ग्राम्यवादिन भी कहा गया है ऋग्वेद में। तो गांव का जो न्यायाधीश या गांव का जो पंच होता था उसको जो है ग्राम्यवादिन शब्द के नाम से जो है ऋग्वेद में पुकारा गया है। ऋग्वेद में प्रमुखतः चोरी, धोखेबाजी, डकैती, जानवरों को चुराना व सेंध लगाने जैसी अपराधों का भी उल्लेख जो है ऋग्वेद में मिलता है। ठीक है, न्याय की दिव्य प्रणाली अत्यंत प्रचलित थी यहाँ पर, और जिसमें गर्म कुल्हाड़ी, अग्नि तथा जल का प्रयोग किया जाता था दंड देने के लिए। जैसे अपराधों के लिए कठोर दंड जो है दिया जाता था और उसके लिए जो है कुल्हाड़ी गर्म करके जो है चिपका दिया जाए या अग्नि से या फिर जल से, तो इस प्रकार से कुछ दंड दिया जाता था। हालांकि ऋण ना चुकाने पर अगर कोई व्यक्ति है, मान लेते कर्जा ले लिया और कर्जा जो है नहीं चुका दे रहा, तो उस ऋणी व्यक्ति को जिसने कर्जा लिया था उसको जिस व्यक्ति से धन लिया था उसकी दास्ता करनी पड़ती थी। अर्थात जैसे कि आपने मुझसे सौ रुपये लिए उधार और आप मुझको नहीं दे रहे हैं, तो ऋग्वैदिक काल में होता था कि अगर ऋग्वैदिक काल के हम और आप हों और आपने हमसे सौ रुपये उधार लिए और आपने हमको सौ रुपये नहीं दिए, तो अगर आप नहीं दे रहे हैं या फिर नहीं देने की पोजीशन में हैं तो आपको मेरे यहाँ पर क्या करना पड़ेगा भाई, गुलामी करनी पड़ेगी। अर्थात जो मैं कहूँगा वो आपको करना पड़ेगा, मेरे यहाँ काम करके वो पैसा की चुकता करनी पड़ेगी, ऐसा आपको दंड दे जो है करना पड़ेगा। ठीक, तो ये था व्यवस्था।
और ऋग्वेद में बात की जाए तो मध्यमसी शब्द का जो है शब्द का उल्लेख मिलता है। और मध्यमसी उन लोगों को कहा जाता है मेरे प्यारे दोस्तों कि जो बीच बचाव कर समझौता करवा देते थे। जैसे कि आजकल बात की जाए पुलिस है तो पुलिस के लिए वहाँ पर मध्य मसी शब्द का प्रयोग किया गया है। पुलिस तो खास करके आपको मतलब मध्यस्थ मध्यस्थता करवाती है ना पुलिस, आप देखते हैं कि आपका जो है आप झगड़ा करें गांव में और थाने में आप दोनों लोगों को बुला लें, हाँ दस बजे सुबह कल दोनों पार्टी थाने पे चले आना, नाम हम लिख करके ले जाएंगे, सौ नंबर आएगी या एक सौ बारह नंबर जो चलती है आएगी और जो है पूरा रिपोर्ट मतलब कि वो लिख करके लेकर जाएगी, मतलब आप दोनों दोनों पार्टी का नाम कहेगी सुबह दस बजे थाने पे आना, बड़े साहब बुलाए हैं। अब जब वहाँ पर आप जाओगे दोनों पार्टी, वहीं पर जो है दोनों लोगों को उस जब पुलिस थाने में आप पहुँच जाएंगे, घर पे तुम्हारे गाली वाली नहीं देंगे, जब थाने में आप जाएंगे तो वहाँ पर जो है अगर कह पहले कहेंगे कि सुलह हो जाओ, तब जो है दोनों पार्टी वाले अबे नहीं सर जी सुलह नहीं होंगे, बहुत परेशान करें हमको, ऐसी ऐसी बात है, ये है वो फलान धमाक जो कुछ बोलना होगा बोलेंगे। लेकिन उसके बाद में क्या होगा, जब दो तीन गाली अच्छे से जो है जो है ज्ञान रूपी डंडा कहा जाता है गाली को, और हमारे पिताजी खास करके कहते हैं ज्ञान रूपी डंडा है गाली, तो उसी प्रकार से जब <laughs> दो तीन गाली मिल जाएगी पुलिस वालों के द्वारा, उसके अंदर तो हाँ हाँ सर बस हस्ताक्षर कहाँ करना है, कहाँ पर साइन करनी है, सुलह सपाटी हो गई। तो, तो वही सुलह सपाटी करवाने के जो व्यक्ति होता था वैदिक काल में, उसी को क्या कहा जाता था भाई, मध्यमसी के नाम से जाना जाता था, ठीक है। तो ये बीच बचाव करके समझौता करवा देता था। और आंग्ल सैक्सन तथा कुछ अन्य हिंद यूरोपीय लोगों की भांति ऋग्वैदिक काल में हत्या का दंड आर्थिक जुर्माने की प्रणाली के द्वारा दिया जाता था। अगर किसी व्यक्ति ने किसी की हत्या कर दी है तो उसको जो है आर्थिक रूप से दंड दिया जाता था कि वो पैसा बहुत ज़्यादा दे और कुछ और व्यवस्था करनी पड़ती थी। तो ये चीज़ें हैं ताकि वो उसके जो परिवार है या फिर उसकी चीज़ें हैं वो सही तरीके से जीवन अपना निर्वाह कर सकें, ठीक है। तो न्याय व्यवस्था हमने आपको यहाँ की बता दी। अगला प्रश्न है पांचवा नंबर प्रश्न है, मोहनजोदाड़ो के विशाल स्नानागार पर प्रकाश डालिए। विशाल स्नानागार पूछ रहा है आपसे, ठीक है। और सैंधव सभ्यता में एक अन्नागार मिला है तो उसके बारे में कभी कभी प्रश्न पूछता है। हालांकि प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है, मोहनजोदाड़ो के विशाल स्नानागार पर प्रकाश डालिए, तो आप क्या लिखेंगे, सैंधव संस्कृति के अन्वेषण के समय मोहनजोदाड़ो से एक जलाशय प्राप्त हुआ है। और उस जलाशय की बात की जाए तो ये जलाशय जो है जो मिला है हमको, जो विशाल स्नानागार है, इसकी बात की जाए लंबाई चौड़ाई की तो उनतालीस गुणे तेईस फीट का ये आकार है इसका, अर्थात उनतालीस उनतालीस इसकी लंबाई है और तेईस इसकी कितनी है चौड़ाई है। तो मतलब कि इतनी फीट, उनतालीस फीट लंबाई और तेईस फीट चौड़ाई का एक प्रकार से क्या मिला है भाई, एक जो है जो है विशाल स्नानागार मिला है। तो लंबाई चौड़ाई हमने बता दी और इसकी जो गहराई है वो आठ फीट की है। तो आठ फीट गहरा और उनतालीस फीट लंबा और तेईस फीट चौड़ा जो है एक स्नानागार मिला है जो कि बहुत बड़ा है, उसी को विशाल स्नानागार के नाम से जाना जाता है।
और इसका जो ऊपर वाला जो है, जो, जो मुद्दा है वो खुला प्रांगण की तरीके से था और एवं उसके बाद में बरामदा बनाया गया था बरामदे के तरीके से, और यह पक्की ईंटों से निर्मित किया गया था जो विशाल स्नानागार था। इसमें से कतिपय पटरे भी मिले हैं और इनसे यह अनुमान लगाया जाता है कि इन इनमें फिसलने से बचने के लिए पटरे लगे रहे होंगे। और उत्तर की तरफ से सीढ़ी बनी है। पानी के रिसाव को रोकने के लिए ईंट को जिप्सम से मिले मसालों से वहाँ पर बनाया गया था। फिर कड़े मसाले का लेप जो है, जैसे पालस्टर आजकल होता है वैसे पालस्टर किया गया था। बाहर की ओर सारे मतलब बाहर की ओर की बात की जाए तो बाहर की ओर से जुड़ी पक्की ईंटें जो थी वो गारे से जुड़ी हुई थी। तालाब के गंदे पानी को निकालने के लिए नाला भी बनाया गया था कि जब पानी गंदा हो जाए तो उसको निकाल दिया जाए, फिर से पानी पुनः भर दिया जाए। तीन ओर जो है इसमें कोठरियाँ भी बनाई गई थी, एक कुआँ भी उसी में था और जिसमें जिससे में जिससे क्या होता था, जलाशय में पानी भरा जाता था एक कुएँ से, तो उस कुएँ से जलाशय में पानी भरने की सुविधा थी और पानी को निकालने के लिए जो है नाला भी बनाया गया था, पाइप से पानी निकल जाता था। पाइप मतलब कि थोड़ा सा नाली बना दी गई थी वही ईंटें जोड़ करके। और एक कमरे में सीढ़ी बनी हुई थी और इसमें जो है इसके दो मंजिला होने की पुष्टि होती है। तो एक कमरे में सीढ़ी भी बनी थी विशाल स्नानागार में, तो इससे ये पता चलता है कि हाँ ये दो मंजिले का हो सकता था। ठीक, तो ये कई चीज़ें थी विशाल स्नानागार को लेकर के जो हमने आपको बता दी। ओके, आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपके समक्ष है, छठवां नंबर प्रश्न है, पगोडा किसे कहते हैं भाई? पगोडा क्या है? पगोडा जो है क्या है, अभी आप चले आइए जो है उसमें आ, क्या बोलते हैं आप जो है देख लीजिए, क्या बोलते हैं जो विश्व की प्राचीन सभ्यताएं हैं उसमें पगोडा एक शब्द प्रचलित होता है। तो ये चीनी स्थापत्य कला का श्रेष्ठ जो है प्रकार से नमूना हमारे सामने नजर आता है। तो आप लिखेंगे कि पगोडा चीनी स्थापत्य कला का श्रेष्ठ नमूना माना जाता है। पगोडा जो है एक पवित्र मीनार है। पगोडा क्या है भाई? एक पवित्र मीनार होती है जो कि एक ऊंचे पतले पिरामिड से मिलती जुलती सी प्रतीत होती है। आप ऐसे लिखेंगे और आप लिखेंगे कि इसके जो है छः या सात पार्श्व होते हैं पगोडा के, और इसकी प्रत्येक मंजिल के ऊपर विशिष्ट प्रकार की छत जो है पड़ी हुई होती है। कोई कोई पगोडा पंद्रह मंजिलों का भी दिखाई पड़ा है, तो आप लिखेंगे कोई कोई पगोडा पंद्रह मंजिलों का भी होता है। जब चीन में बौद्ध धर्म का प्रचार हुआ था मेरे प्यारे दोस्तों, तो वहाँ अनेक बौद्ध मंदिर भी बनने लगे थे, तो इसी पगोडा के आकार के, तो ये आप ध्यान रखेंगे। तो पगोडा क्या है? चीनी स्थापत्य कला का एक श्रेष्ठ नमूना है। तो ऐसे आप लिख सकते थे इसके बारे में। अगला प्रश्न आपके समक्ष है छठवां नंबर, सातवां नंबर प्रश्न है, कन्फ्यूशियस कौन था? कन्फ्यूशियस कौन था मेरे प्यारे दोस्तों? तो कन्फ्यूशियस जो था उसका जन्म हुआ था 560 जो है ईसा पूर्व में। तो कन्फ्यूशियस का जन्म कब हुआ था भाई? 560 ईसा पूर्व में कन्फ्यूशियस का जन्म हुआ था। कन्फ्यूशियस, कन्फ्यूशियस का जन्म कब हुआ था? 560 ईसा पूर्व में इसका जन्म हुआ था। शानतुंग प्रांत में हुआ था। कहाँ पर हुआ था भाई? शानतुंग प्रांत में, चीन के जो है शानतुंग प्रांत में इसका जन्म हुआ था। और लू नामक ग्राम में जो है इसका जन्म हुआ था। तो किस गांव में हुआ था भाई? लू नामक गांव में हुआ था। किस प्रांत में हुआ था? शानतुंग प्रांत में हुआ था। कब हुआ था? 560 ईसा पूर्व में हुआ था। किसका जन्म हुआ था? कन्फ्यूशियस का जन्म हुआ था। ओके, ध्यान रखेंगे। अब जब कन्फ्यूशियस की युवावस्था आती है तो उसमें जो है इसने क्या किया था, एक विद्यालय खोला कन्फ्यूशियस ने और छात्रों को पढ़ाना शुरू कर दिया। और कहा जाता है मेरे प्यारे दोस्तों कि उसके विद्यालय में 3000 विद्यार्थी शिक्षा ग्रहण करने के लिए आते थे। और कुछ वर्षों के बाद कन्फ्यूशियस को जो है चंगंतु नगर का मजिस्ट्रेट भी बना दिया गया था। और उसकी बढ़ती हुई लोकप्रियता के कारण अन्य नगर मजिस्ट्रेट जो होते थे इससे ईर्ष्या करने लगे थे। और उसका अंतिम दिन बड़ा कष्ट में बीता तथा बासठ वर्ष की जो है आयु में जो है कन्फ्यूशियस जो व्यक्ति था इसकी मृत्यु हो जाती है। तो आप इतना लिख देंगे कन्फ्यूशियस के बारे में, आपका जो है आपको पचास नंबर मतलब पचास जो है अंक हो जाएगा और आपको जो है इसका नंबर मिल जाएगा, दो नंबर। अगला प्रश्न है आपके समक्ष, बेबीलोनिया के धार्मिक जीवन पर प्रकाश डालिए। बेबीलोनिया के धार्मिक जीवन पर प्रकाश डालिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। बेबीलोनिया के धार्मिक जीवन पर प्रकाश डालने के लिए आपसे प्रश्न पूछ रहा है। फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। जितने भी लोग देख रहे हैं फटाफट से वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। ओके, सभी दोस्तों के पास अपनी वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में बातचीत बिल्कुल भी मत करो मेरे प्यारे दोस्तों। आपको बता दें आप लोग यहाँ पर कमेंट में बातें करने आते हैं या फिर पढ़ने आते हैं, आप खुद ही डिसाइड करो कि आपको करना क्या है। बात वगैरह तो जीवन में बहुत बार हो जाएगी, लेकिन पढ़ाई बार बार नहीं होगी। बार बार आप ये फर्स्ट सेमेस्टर में नहीं आएंगे और ना बार बार जो है ShuklaStudyPoint ये आपको पढ़ाते रहेंगे। मतलब मैं तो पढ़ाऊँगा, मेरा कार्य है पढ़ाना, लेकिन आप दोबारा नहीं पढ़ पाओगे, ये बात मैं चैलेंज के साथ कह सकता हूँ। और ये जब आप परीक्षा में बैठेंगे तो आपको पता चलेगा कि हाँ, जो जो सर बता रहे थे सारा का सारा ये आ गया। और अच्छा होता कि उस समय जब मैं बात कर रहा था तब पढ़ लिया होता तो आज मेरा कल्याण अच्छे तरीके से हो गया होता। तो निश्चित तौर पर अगर जिन छात्र छात्राओं को आगे बढ़ना है, अच्छे अंक प्राप्त करने हैं, अपने जो है माया मोह के चक्कर से हट करके, और आपको बता दें कि जो है स्टडी पर फोकस करें अपने, और स्टडी पर जिस दिन आप लोगों ने अच्छे तरीके से फोकस कर दिया उसी दिन आप समझिए कि आपका जीवन सफल हो जाता है। तो अपनी स्टडी पर फोकस करें और बाद में पेपर हो जाएगा, उसके बाद में बातचीत करना तो आपका है ही, वो आपका परम उत्तरदायित्व है। उसमें उसके लिए ना मैं रोकूंगा ना आपके माता पिता रोकेंगे आपको, तो करना ही करना है। ठीक, देखते हैं भाई अगला प्रश्न आपका, बेबीलोनिया के धार्मिक जीवन पर प्रकाश डालिए। तो बेबीलोनिया के लोग जो थे बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा देवताओं को मानते थे, अर्थात ये बहु बहुदेववादी आप बोल सकते हैं कि बेबीलोनिया के लोग बहुदेववादी थे। ठीक है, इनके देवी देवताओं की संख्या लगभग पैंसठ हज़ार के आसपास मानी जाती है। और उसमें बात की जाए तो सुमेरियन देवी देवता को भी अपना लिया गया था। बेबीलोनिया सभ्यता में बात की जाए तो जो सुमेरियन सभ्यता के देवी देवता थे उसको भी अपना लिया गया।
और उनके प्रमुख देवी देवता की बात की जाए तो उनमें आप लिख सकते हैं जैसे कि उनमें प्रमुख देवी देवताओं में एक देवी, एक दे, देवता है अनु। अनु देवता जो होते थे आकाश के देवता को अनु ना कहा जाता था। और सूर्य का नाम जो है ये लोग क्या कहते थे भाई, समस, समस, सूर्य को समस कहा जाता था। और जो चंद्रमा थे उनको जो है नन्न कहा जाता था। चंद्रमा का नाम ये लोग नन्न कहते कह के चंद्रमा जी को पुकारते हैं। ऐसे हम लोग चंद्रदेव कहते हैं तो ये लोग जो है नन्न कहा करते थे बेबीलोनिया के। और पृथ्वी को बेल जो है देवी बेल कहा जाता था। और जो है उसके बाद में चंद्रमा की पत्नी जो थी उनको ये लोग निनगल के नाम से जानते थे। किसके नाम से? निनगल के नाम से जाना करते थे। तो ये बात ध्यान रखेंगे। ये कई चीज़ें हैं जो कि हमने आपको बता दी देवी देवताओं के बारे में इनके। तो ये नए देवताओं में इनके जैसे कि एक व्यक्ति हैं एनलिल, बेबीलोनिया के में एनलिल देवता की पूजा करते थे। और ईश्वर और जो है मार्दुक, ईश्वर भी जो है इन्होंने रखा नाम, और एक मार्दुक नाम के देवता हैं इनमें। तो इसके अतिरिक्त प्रत्येक नगर, परिवार और व्यक्ति के अलग-अलग इष्ट देवता भी हुआ करते थे कि इस परिवार के फलाने इष्ट देवता हैं, उस परिवार के वो फलाने इष्ट देवता हैं, आराध्य देवता कोई हुआ करते थे। जैसे कि आप देखते हैं कि हाँ, आप अभी आप गांव वगैरह में देखेंगे तो कहेंगे कि हाँ जो है क्यों को क्यों कहेंगे मैं नटवीर को पूजा हूँ, कोई कहेंगे मैं मैं समय माता को पूजता हूँ, कोई कहेंगे मेरे जो है इष्ट देव हनुमान जी महाराज हैं, कोई कहेंगे कि जो है आ, मेरे ये मतलब कि ये है मेरे, कोई कहेगा जय गुरुदेव है, कोई कहेंगे कि ये है वो है, मतलब इसी प्रकार से कहेंगे, कोई कहेंगे मेरी जो है दुर्गा माता इष्ट है। तो मतलब अलग-अलग जो है व्यक्तियों के अलग-अलग इष्ट होते हैं। अपन इष्ट माने जितना मतलब कि जका ज़्यादा ऐसे देवी देवता जका ज़्यादा प्रेम करो, मतलब ऐसे देवी देवता जो जैसे आपका बहुत कुछ मिला होए, तो वो देवी देवता आपके कौन होते हैं भाई, इष्ट देवता होते हैं। ठीक है, तो इतनी बात क्लियर हो गई। तो बेबीलोनिया के धार्मिक जीवन पर हमने आपको प्रकाश डाल दिया। ठीक है, अगला प्रश्न आपके समक्ष है, आबू सिंबल मंदिर पर प्रकाश डालिए। आबू सिंबल, आबू सिंबल मंदिर पर प्रकाश डालिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है भाई, आबू सिंबल मंदिर क्या है भाई? आबू सिंबल मंदिर जो है वो क्या है आपसे पूछ रहा है। आबू सिंबल मंदिर पर प्रकाश डालिए। तो कैसे आप लिखेंगे आबू सिंबल मंदिर के बारे में? तो ये मिस्र की स्थापत्य कला का एक नमूना हमारे सामने मान सकते हैं। तो आप लिखेंगे कि यह मंदिर जो आबू सिंबल का मंदिर है, ये मिस्री सभ्यता का या मिस्री स्थापत्य कला का श्रेष्ठ उदाहरण है। ओके, आगे लिखेंगे कि जो आबू सिंबल मंदिर है या फिर जो यह मंदिर, यह मंदिर 175 फीट की बात की जाए तो 175 फीट लंबा है और 90 फुट जो है चौड़ा है। 175 फीट लंबा है आबू सिंबल का मंदिर और 90 फीट चौड़ा है। और इसके बीच की बा, बात की जाए तो बी, बीच जो कक्ष है उसमें 20 फुट ऊंचे 8 स्तंभों पर ये टिका हुआ है। तो इसका जो मध्य स्थान है, मध्य जो कक्ष है उसमें 20 खंभे लगे हुए हैं। तो इस और 20 खंभे जो हैं मतलब कि सॉरी 8 खंभे लगे हुए हैं और 8 खंभे खंभे कितने ऊंचे हैं, 20-20 फुट के ऊपर जो है छत पड़ा हुआ है और इसी खंभों के सहारे पर है। जिसके साथ ही जो है बात की जाए तो जो है ओसिरिस की विशाल ऊँची प्रतिमा भी यहीं पर बनी हुई है और लक्सर का मंदिर भी अपनी कलात्मक और सौंदर्य के लिए प्रसिद्ध है। तो आप ऐसे बता सकते थे जो है आबू सिंबल मंदिर के बारे में, इतना बता देंगे बहुत हो जाएगा। ओके, अगला प्रश्न आपके समक्ष है भाई, दसवां नंबर प्रश्न है, लाओत्से कौन था? लाओत्से कौन था मेरे प्यारे दोस्तों, लाओत्से कौन था? ओके, तो लाओत्से की बात की जाए तो लाओत्से का जन्म जो हुआ था मेरे प्यारे दोस्तों 604 ईसा पूर्व में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? चीन स्थान, मतलब कि एक चीन, चीन तो देश आप जानते हैं, चीन देश में हुआ था। और उसके जो है उसका चीन का एक प्रांत है, जैसे अपने यहाँ पर राज्य होता है वैसे वहाँ पर होनान प्रांत है। तो होनान प्रांत, चीन के होनान प्रांत में लाओत्से का जन्म 604 ईसा पूर्व में हुआ था। ओके, और जब ये लाओत्से बड़ा हुआ, सॉरी जब लाओत्से आपका बड़ा हुआ तो क्या हुआ भाई, बड़ा होने पर जो है लाओत्से ने क्या किया, चाऊ वंश के एक राजकीय पुस्तकालय के पुस्तकालयाध्यक्ष के पद पर जो है कार्य किया। पुस्तकालय का अध्यक्ष हो गए, लाइब्रेरी के अध्यक्ष हो गए ये। परंतु जो है शीघ्र ही इन्होंने क्या कर दी, नौकरी छोड़ दी और नौकरी छोड़ करके एक गांव में ये बस गए। और जो है लाओत्से ने क्या किया, टाउटे चिंग नामक ग्रंथ की रचना की। तो आपसे ऑब्जेक्टिव में प्रश्न बनेगा, जो है टाउटे चिंग जो है नामक ग्रंथ के रचनाकार कौन है, तो लाओत्से हैं। लाओत्से का जन्म कब हुआ था, 604 ईसा पूर्व में हुआ था। कहाँ के थे, तो चीन के हुनान प्रांत के थे। ठीक है, सब प्रश्न आपसे पूछेगा। ओके, तो आप लिखेंगे कौन सा ग्रंथ है, टा जो है टाउटे चिंग नामक ग्रंथ की रचना करी इन्होंने। और बात करी जाए तो जिसमें इनके विचार जो है लिखे गए हैं, लाओत्से जो है के विचार हैं उसमें ताउटे मतलब टाउटे चिंग में लाओत्से के विचार संग्रहित किए गए हैं और उसकी विचारधारा ताओवाद के नाम से प्रसिद्ध है। तो इसकी विचारधारा मतलब ताओवाद के सम, मतलब जो है संपादक कौन है भाई, ताओवाद विचारधारा किसकी है, तो लाओत्से की है। तो आपसे ये भी प्रश्न पूछ सकता है कि ताओवाद के नाम से प्रसिद्ध विचारधारा किसकी है, तो ये लाओत्से की है। तो इस प्रकार से एग्जाम से प्रश्न पूछ सकता है। और आपसे पूछेगा कि मिस्रवासियों की दो प्रमुख उपलब्धियां बताइए। तो पहली उपलब्धि थी मिस्रवासियों की कि भाषा की वर्णमाला इनकी थी और राजा रानी की समाधि पर विशाल पिरामिड ये लोग बनाया करते थे। ओके, एक मम्मी पिक्चर है उसको देख लीजिएगा, उसमें पता चल जाएगा। ओके, और आपसे पूछेगा मिस्र में राजकीय आय के दो प्रमुख स्रोत बताइए। तो एक तो भूमिकर के माध्यम से आय मिलता था और एक आ, जो है आयात निर्यात के माध्यम से मिलता था। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। तो कई चीज़ें हैं जो कि हमने आपको जो है यहाँ पर बता रखी हैं और हमने बताई भी। अब आगे बढ़ते हैं और भी मुद्दों को हम समझने का प्रयास करते हैं। आसानी से हर एक मुद्दों को हम समझते हुए आगे बढ़ेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं। ओके, आगे देखिए भाई, केवल यहाँ पर आपको पांच प्रश्न करने हैं। अब लघु उत्तरीय प्रश्नों की ओर हम बढ़ते हैं। यहाँ पर आपको केवल पांच प्रश्न करने, खंडबाद से लघु उत्तरीय टाइप के प्रश्न आएंगे। दो सौ शब्दों में आपको एक प्रश्न का उत्तर लिखना होगा। यहाँ पर ये देखेंगे, अगला जो है दूसरा नंबर प्रश्न देखेंगे। यहाँ पर हड़प्पा संस्कृति की सामाजिक संरचना पर टिप्पणी लिखिए भाई। हड़प्पा संस्कृति की सामाजिक संरचना पर टिप्पणी लिखिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। क्या है प्रश्न कि हड़प्पा संस्कृति की सामाजिक संरचना पर टिप्पणी लिखिए। तो कैसे लिखेंगे भाई, कैसे लिखेंगे? आप लिखेंगे एक व्यक्ति हैं आल्बिन, तो आल्बिन महोदय के मतानुसार आप लिखेंगे कि हड़प्पा संस्कृति के ग्रामीण समुदाय के विभिन्न वर्गों जैसे कि खाना बदोश, अर्ध खाना बदोश और पशुपालकों एवं शहरी जनसंख्या के विभिन्न समूहों के मध्य अस्थायी संबंध थे, जिन पर पुरोहित जो था वो शासन कर किया करता था। अब तक की जानकारी के आधार पर इन कृषकों को स्वतंत्रता प्राप्त हुआ करती थी। दासता के संबंध में निश्चित रूप से कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन इतना अवश्य कहा जा सकता है कि उत्पाद का बड़ा भाग नगरों में ले जाया जाता था, जो शक्ति और समृद्धि के केंद्र थे। नगरीय सामाजिक संरचना जो थी अत्यंत जटिल थी, कहाँ की हड़प्पा संस्कृति की, और यह पाई गई कि विभिन्न वस्तुओं एवं उच्च तथा निम्न आय वर्ग के लोगों के घरों की बनावट से ही स्पष्ट है। पुरातात्विक साक्ष्यों के आधार पर पाया जा सकता है कि सिंधु घाटी सभ्यता की जनसंख्या का निर्माण पुरोहितों, व्यापारियों, दस्तकारों एवं विभिन्न श्रेणी के मजदूरों को मिलाकर के हुआ है। ये किसने बताया? आल्विन महोदय ने बताया। ओके, अगर बात की जाए तो संभवतः यहाँ योद्धा वर्ग नहीं थे उस समय जो है हड़प्पा संस्कृति में। दुर्ग के अंदर और एवं बाहर पाए गए इन घरों एवं अन्य समकालीन सभ्यताओं के साक्ष्यों के आधार पर या हम कह सकते हैं कि यहाँ जनसंख्या जो थी वो तीन तीन श्रेणी में बटी हुई थी। कहाँ की हड़प्पा संस्कृति की जो संरचना थी, सामाजिक संरचना, वो तीन भागों में बटी हुई थी। पहली भाग कौन सी भाई? दासों के स्वामी एक होते थे जो कि संख्या में बहुत कम हुआ करते थे। दासों के स्वामी अर्थात कुछ दास होते थे, उनके जो स्वामी हुआ करते थे मालिक, उनकी संख्या कम हुआ करती थी। दूसरा वही वर्ग था, पहला वर्ग में दासों के स्वामी होते थे। दूसरे वर्ग कौन सा था भाई? दास हुआ करते दूसरे वर्ग में, जो कि सबसे अधिक संख्या में दासों की संख्या थी। और तीसरे वे व्यक्ति होते थे कि जो कि स्वतंत्र कारीगर जैसे हो गए, दस्तकार हो गए, मतलब कि जो कुछ पेशा करने वाले हो गए वो होते थे। ये तीन वर्गों में समाज बटा हुआ था। ये कहाँ पर भाई? हड़प्पा संस्कृति में। लेकिन अनेक विद्वान एक दूसरा मॉडल भी प्रस्तुत करते हैं। उनके अनुसार बाद में हिंदू समाज की हड़प भांति हड़प्पा सभ्यता भी चार भागों में बट गया था। और वो चार भाग कौन था? एक पहला भाग था आपका विद्वान वर्ग। विद्वान वर्ग जो था पुरोहित, भौतिकविद और जोशी। इसमें पुरोहित वर्ग मतलब विद्वान पहले में विद्वान वर्ग है और विद्वान वर्ग में पुरोहित हो गए आपके, भौतिक जो शास्त्री हो गई वो, और ज्योतिषी, ये विज्ञान वर्ग में आते थे, मतलब विद्वान वर्ग में। दूसरा आता है आपका योद्धा वर्ग। योद्धा वर्ग जो था सामान्यतः मतलब कि बाद का जो क्षत्रिय वर्ग है वही आपका योद्धा वर्ग के नाम से जाना जाता था। और ती, जो है तीसरे में आपके व्यापारी वर्ग के लोग आते थे, कारीगरी, शिल्पी, ये सब। ओके, और चौथा जो वर्ग हुआ करता था समाज का, उसमें शारीरिक श्रम करने वाले अर्थात शूद्र, जो आज मतलब कि जो ब्राह्मण वस्य मुखामासीद बाहुराजान्य करता उर्वैस्या पादाभ्याम शूद्र आ जाता है। इसी प्रकार से जो शूद्र आजकल हैं मतलब पहले हुआ करते थे, वो लोग जो है जो कार्य किया, शारीरिक श्रम किया करते थे, वो लोग श्रमिक वर्ग के अंतर्गत रखे जाते थे। तो ये चार भागों में जिस प्रकार से वर्णाश्रम के हिसाब से बटा हुआ था हिंदू समाज में, उसी प्रकार से हड़प्पा सभ्यता में भी कुछ विद्वान मानते हैं कि ये चार भागों में जो है पूरा का पूरा समाज बटा था। चार वर्ग होते थे समाज में, एक विद्वान वर्ग, दूसरा योद्धा, तीसरा व्यापारी वर्ग, चौथा श्रमिक वर्ग। इन चार वर्गों में बटा हुआ था पूरा का पूरा समाज। ओके, ये बात क्लियर होगी आपकी। तीसरा नंबर प्रश्न है, वैदिक कालीन राजनीतिक स्थिति पर प्रकाश डालिए। वैदिक कालीन राज, राजनीतिक स्थिति पर प्रकाश डालिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है भाई, वैदिक कालीन राजनीतिक स्थिति पर प्रकाश डालने के लिए आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है। प्रश्न है कि वैदिक कालीन राजनीतिक स्थिति पर प्रकाश डालिए। ओके, राजनीतिक स्थिति पर भाई प्रकाश कैसे डाल सकते हैं? तो पहली बात यह है कि यहाँ पर पहले जो है पहली आप पहले हेडिंग डालेंगे कि जो है लिखेंगे कि ऋग्वेद में तत्कालिक राजनीतिक व्यवस्था पर व्यापक जो है प्रभाव पड़ता है ऋग्वैदिक काल का, और मतलब और ऋग्वेद से जो है हमको तमाम सारी चीज़ें पता भी चलती हैं, और उसी के हिसाब से मैं आपको बताने का प्रयास करता हूँ। पहले एक जो है एक पहले पहला आप लिखेंगे कुटुंब। कुटुंब जो होते थे ऋग्वैदिक कालीन राजनीतिक व्यवस्था की सबसे छोटी इकाई जो थी वो कुटुंब के नाम से जानी जाती थी, और कुटुंब में संयुक्त परिवार की प्रथा थी, और परिवार का सबसे अधिक आयु वाला पुरुष जो होता था उसी सदस्य को हम कुटुंब के नाम से जानते थे। अर्थात जो पारिवारिक आपसे क्या कर रहा है राजनीतिक स्थिति, तो जो परिवार होता था, छोटा परिवार होता था, उस परिवार मतलब कि जो संयुक्त परिवार, छोटा मतलब छोटा परिवार बोल दिया, संयुक्त परिवार होता था, और संयुक्त परिवार का जो मुखिया होता था और वो पुरुष होता था। मुखिया कौन होता था? पुरुष होता था, और वही प्रधान होता था, और उसी प्रधान जो घर का सदस्य होता था उसी को कुटुंब के नाम से जाना जाता था। कुटुंब के समस्त सदस्यों द्वारा प्रधान की आज्ञा जो है मानना परम आवश्यक था। ओके, क्या बताया हमने आपको? कुटुंब में संयुक्त परिवार की प्रथा थी। ओके, और राजनीतिक व्यवस्था की सबसे छोटी इकाई कौन थी? कुटुंब। जैसे परिवार होता है आज, वैसे कुटुंब भी था। सॉरी, हमने आपको पहले थोड़ा सा जो है दिक्कत हो, मतलब उसमें हमने थोड़ा सा जो है आपको बता दिया। कुटुंब क्या बता दिया आपको कि परिवार था क्या? कुटुंब जो है, कुटुंब एक कोई व्यक्ति नहीं है, कुटुंब एक व्यवस्था थी, एक राजनीतिक व्यवस्था के अंतर्गत कुटुंब आता है। कुटुंब सबसे छोटी इकाई किसकी? जो है ऋग्वैदिक काल की। ओके, ऋग्वैदिक काल की राजनीतिक स्थिति की सबसे छोटी इकाई कौन है? कुटुंब। और कुटुंब में क्या होता था? संयुक्त परिवार की प्रथा पाई जाती थी। परिवार का जो सबसे जो है ज़्यादा उम्र का व्यक्ति होता था वो पुरुष सदस्य कुटुंब का क्या होता था? कुटुंब पूरे पूरे के पूरे कुटुंब का प्रधान होता था। तो सबसे आयु वाला व्यक्ति जो संयुक्त परिवार की भांति कुटुंब एक व्यवस्था थी। इस प्रकार संयुक्त परिवार है कि हाँ चाचा चाची नाना मतलब कि चाचा चाची हो गए, उनके बाल बच्चे हो गए, और भी वैसे दादा दादी पड़े हैं, दादा के चार भाई हैं, वो सब एक ही में रह रहे हैं। तो उसमें जो सबसे जो है पुरनिया है, मतलब कि सबसे जो पुराने व्यक्ति हैं, सबसे जो ओल्ड मैन है, अर्थात जो सबसे ज़्यादा आयु वाले हैं, वो कुटुंब के प्रधान हुआ करते थे। ओके, वो कुटुंब के कौन होते थे? प्रधान होते। कुटुंब एक व्यवस्था है, एक संयुक्त परिवार जैसा, ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। और कुटुंब के सभी सदस्यों द्वारा प्रधान जो होता था, सबसे जो ज़्यादा आयु वाला होता था, उसकी आज्ञा मानना परम आवश्यक होता था, जो कि मालिक होता था घर का, ठीक। कौन? जो कुटुंब का सबसे अधिक आयु वाला व्यक्ति होता था। दूसरे स्तर पर इसकी राजनीतिक व्यवस्था में ग्राम आता था। कुटुंब के बाद क्या नंबर आता था? ग्राम का। ग्राम जो होता था अनेक कुटुंबों के जो है समूह को जो है कहा जाता है। तो अनेक कुटुंबों के समूह को गांव के नाम से पुकारा जाता था या ग्राम कहा जाता था। जिस प्रकार प्रत्येक कुटुंब का एक प्रधान होता था जो अपने कुटुंब की देखभाल करता था, उसी प्रकार से प्रत्येक ग्राम का एक अधिकारी होता था जिसे ग्रामणी के नाम से जाना जाता था। किसके नाम से? ग्रामणी के नाम से जाना जाता था। ग्रामणी का पद अत्यंत महत्वपूर्ण हुआ करता था क्योंकि वह ग्राम का एकमात्र प्रशासनिक अधिकारी होता था। ग्रामीण का चुनाव अथवा नियुक्ति किस प्रकार होती थी, इस विषय में ऋग्वेद में कोई जानकारी हमको नहीं मिलती है। ओके, तो आप लिखेंगे कि इस विषय में ऋग्वेद मौन है कि ग्रामीणी का चुनाव किस प्रकार से या किस पद्धति का प्रयोग करके होता था। ठीक है, आप लिख देंगे। तो आप ग्राम समझ गए। तो पहली इकाई छोटी सबसे इकाई राजनीतिक इकाई कुटुंब, दूसरी उसके बाद में ग्राम होता था, तीसरा कौन सा था? ग्राम के बाद में बिस होता था। तो कई गांवों को मिला लिया जाता था, अनेक ग्रामों के समुदाय को अगर मिला लिया जाए या अनेक गांवों को मिला करके एक जन जो है कई गांवों को मिला करके जो है या लिखेंगे अनेक ग्रामों को मिला करके एक बिस का निर्माण किया जाता था, या एक बिस जो है कई बिस मतलब कि कई ग्रामों को मिला करके एक बिस बनता था, या फिर कई ग्रामों के समुदाय को एक बिस कहा जाता था। इस प्रकार से आप कह सकते हैं। ओके, तो कुटुंब दो दो परिवार कम से कम दो छोटे छोटे आज के तीन चार परिवार मिल जाएं तो कुटुंब बन जाएंगे। और कुटुंब जो था कई कुटुंब मिल करके परिवार का निर्माण करते थे, और कई जब परिवार मिल मतलब कि कई जो है मतलब कई कुटुंब मिल करके ग्राम का निर्माण करते थे, और कई ग्राम जब मिल जाते थे तो बिस का निर्माण होता था। किसका? बिस का। ये बात ध्यान रखेंगे। और बिस के अधिकारी को हम क्या कहते हैं भाई? बिस के अधिकारी को हम बिस्पति के नाम से जानते थे। ओके, सॉरी, थोड़ा सा आज क्या है गले में थोड़ा सा प्रॉब्लम है, इसलिए थोड़ा सा यहाँ पर गले में खड़ास है। ओके, तो इसलिए डकार वगैरह आ रही, तो उसके लिए बहुत बहुत सॉरी। तो ग्राम जो था मेरे प्यारे दोस्तों, ग्राम हमने बता दिया आपको। अब बिस मैं बता रहा था, हाँ, तो बिस जो है बिस को ऐसे लिखेंगे, वो बिस नहीं है, ये वाला बिस, ओके, ये वाला बिस है। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। एक बिस ये अलग होता है, ये गरल होता है, गरल माने होता है विष अर्थात जहर, तो ये जहर वाला है, ये बिस जो है गांव वाला है। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। तो पहला कौन सी हो गई? पहली इकाई कुटुंब, दूसरी इकाई कौन सी हो गई? ग्राम, तीसरी इकाई कौन सी है आपकी? बिस। बिस तमाम गांवों को मिलाकर के एक बिस का निर्माण होता था और बिस के अधिकारी को हम बिस्पति के नाम से जानते हैं। ओके, चौथी जो इकाई होती थी राजनीतिक इकाई ऋग्वैदिक मतलब वैदिक कालीन में, तो वो होती थी जन। तो अनेक बिस जब मिल जाते थे तो एक जन का निर्माण करते थे। ओके, जन के प्रधान अधिकारी को हम क्या कहते थे? जन के प्रधान जो है प्रधान अधिकारी को हम गोप के नाम से जानते थे। किसके नाम से? गोप के नाम से। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। और गोप जो होता था, गोप का तत्कालीन प्रशासनिक व्यवस्था में अत्यंत महत्वपूर्ण पद हुआ करता था और गोप प्रायः राजा की ही जो है हुआ करते थे, राजा ही को गोप कहा जाता था, ठीक है, ये बात भी ध्यान रखेंगे। उसके बाद में चौथे के बाद में ये पांचवा आपका आता है, उसको राष्ट्र कहा जाता है। तो देश अथवा राज्य को राष्ट्र कहते हैं। राष्ट्र के संघात्मक सरकार का आभास होता है था, मतलब जिस प्रकार से एक छोटे-छोटे राज्य जो थे, छोटा-छोटा राज्य को जन कहा जाता था और जन जो था मेरे प्यारे दोस्तों, जब तमाम सारे जन मिल करके एक राष्ट्र का निर्माण करते थे। जिस प्रकार से आज जो है प्रदेश है, प्रदेश की जान लीजिए कि जन है आपका, मतलब कि राज्य हो गया एक प्रकार से छोटा-छोटा वो चीज़। और उसके बाद में छठवां जो एक स्थिति थी वो शासन व्यवस्था की थी। ऋग्वैदिक काल में शासन व्यवस्था प्रमुखतः राजतंत्रात्मक थी, जिसका अध्यक्ष राजा ही होता था। ऋग्वेद में गणों का उल्लेख भी मिलता है, किंतु राजतंत्रों की ही संख्या उसमें अधिक थी। तो ये जो है छः पॉइंट आप लिख सकते थे इसमें राजनीतिक स्थिति के अंतर्गत। ओके, हमने समझा दिया आपको। तो दूसरा भी हो गया आपका, सॉरी तीसरा प्रश्न हो गया आपका, वैदिक कालीन जो है राजनीतिक स्थिति पर प्रकाश हो गया आपका। अगला प्रश्न चौथा नंबर देखेंगे, प्राचीन भारतीय साहित्यिक स्रोत में, प्राचीन भारतीय साहित्यिक स्रोत में प्रमुख दो महाकाव्य कौन से हैं? प्राचीन प्रश्न क्या पूछ रहा है आपसे, प्रश्न पूछ रहा है कि प्राचीन भारतीय साहित्यिक स्रोत में प्रमुख दो महाकाव्य कौन से हैं? तो पहला जो है महाकाव्य आपका होगा रामायण और दूसरा महाकाव्य कौन सा होगा महाभारत। रामायण की बात की जाए तो रामायण किसने लिखा है? वाल्मीकि जी ने लिखा। तो आपसे एग्जाम से प्रश्न पूछेगा कि ऑब्जेक्टिव में कि वाल्मीकि मतलब रामायण किसकी रचना है, तो वाल्मीकि ने लिखा है उस रामायण को। ईसा की पाँचवीं सदी पूर्व में जो है इसकी रचना शुरू की गई। और रामायण में खास करके बात की जाए तो राम जी की कथा के बारे में बताया गया है। और राम जी के पिता का नाम दशरथ है, उनकी सौतेली माता जो कैकेयी हैं और उनकी सगी माता कौशल्या हैं और एक माता और है उनकी, उनका नाम है सुमित्रा। राम सुमित्रा मतलब राम कौशल्या के लड़के हैं श्री राम, और जो भरत जी हैं वो सुमित्रा के लड़के हैं। भरत और लक्ष्मण मतलब सॉरी भरत जो है कैकेयी के लड़के हैं और लक्ष्मण और भरत, लक्ष्मण और शत्रुघ्न आपके सुमित्रा के लड़के हैं। तो इस प्रकार से चार जो है भाई हुए थे, इसमें उन्हीं के बारे में बताया गया। खासकर राम जी की पूरी की पूरी कहानी बताई गई इसमें। कैकेयी के षड्यंत्रों से क्या होता है, राम को चौदह बरस के लिए निष्कासित कर दिया जाता है और निष्ठापूर्वक पिता की आज्ञा मान करके राम वन में चले जाते हैं, जहां उनकी पत्नी सीता को लंकेश्वर रावण जो होता है वो हर लेकर के अर्थात अपहरण करके ले जाता है लंका में। और अंत में राम ने अपने भाई लक्ष्मण की सहायता से और हनुमान जी और सुग्रीव की सहायता से, उनकी सेना की सहायता से रावण का वध किया और सीता जी को जो है वापस ले आते हैं। और इसी प्रकार से यहाँ पर चीज़ें आप बता सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो ये आप क्लियर कर सकते हो। पहले ये हो गई। दूसरी आपकी है महाभारत। महाभारत जो है वेदव्यास की रचना, तो आपसे आप देखने में प्रश्न पूछेगा कि महाभारत की रचयिता कौन है, तो वेदव्यास हैं। इसकी रचना कब हुई थी भाई? 400 ईसा पूर्व के आसपास या चार चार सौ ईसा पूर्व के से और 400 ईस्वी के बीच में इसकी रचना मानी जाती है। लेकिन प्रत्यक्ष रूप से इसकी रचना कब हुई यह कहा नहीं जा सकता, जिसके कारण काल निर्धारण की समस्या उत्पन्न हो गई है। महाभारत में कथोपकथाएँ हैं, वर्णन है, उपदेश भी बताया गया है। इसकी मूल कथा जो कौरवों और पांडवों के युद्ध की है, जो कि उत्तर वैदिक काल की हो सकती है। इसके विवरणात्मक अंश का उपयोग वेदोत्तर काल के संदर्भ में किया जा सकता है। उपदेशात्मक अंश का उपयोग सामान्यतः मौर्योत्तर काल और गुप्त काल के संदर्भ में बताया जा सकता है। महाभारत सार रूप में चचेरे भाइयों के दोनों समूह अर्थात कौरवों और पांडवों के बीच में आपसी लड़ाई की कहानी को दर्शाती है और वही कहानी हमारे सामने नजर आती है। और जो कहानी ये बताती है कि राजसत्ता स्वजनों के प्राण से भी अधिक प्यारी होती है। यद्यपि धृतराष्ट्र द्वारा छोड़े गए राज्य के उत्तराधिकारी पांडव थे, इसके परिणाम स्वरूप कौरवों और जो है कृष्ण संबंधित कृष्ण कौरवों और कृष्ण संबंधित पांडवों के बीच लंबी बंधुघाती लड़ाई होती है और अंत में कौरवों को हरा करके पांडव विजयी होते हैं। और महाभारत का युद्ध कुल मिलाकर कितने दिनों तक चला, आपसे एग्जाम से प्रश्न पूछेगा कि महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला, तो आप बताएंगे अट्ठारह दिनों तक महाभारत का युद्ध चलता रहा। और इसमें भीष्म पितामह, अंगराज कर्ण और मामा शकुनी, मामा शल्य और इसी तरफ से भीम, अर्जुन, नकुल, सहदेव और जो है उधर से कौरवों में आपके दुर्योधन, दुशासन और उधर से आप देखेंगे अश्वत्थामा भी उसी तरफ से, कौरवों की तरफ से आपके भीष्म पितामह, आचार्य द्रोण, कृपाचार्य, अश्वत्थामा, इस प्रकार से कई महारथी थे। और कर्ण भी थे, अंगराज कर्ण, भीष्म पितामह उसी तरफ थे, जो है दुशासन की तरफ। दुशासन स्वयं अपना था, दुर्योधन था, ठीक है, और सौ भाई उसके प्लस में थे। और इधर से पांडवों की तरफ से पांच पांडव अपना थे खुद, विराट थे, विराट के लड़के उत्तर थे और उसके बाद में और कृष्ण भगवान सारथी थे अर्जुन के, जो जिनको अस्त्र शस्त्र उठाना ही नहीं था। और इसी प्रकार से सारी की सारी चीज़ें जो है थी। तो आप इस तरीके से इसका विवरण कर सकते हैं। तो उस समय से, उस समय के बारे में हमको जानकारी मिलती है। अगला प्रश्न है पांचवा नंबर, उत्तर वैदिक कालीन आर्थिक जीवन पर टिप्पणी जो है लिखिए। प्रश्न क्या है? उत्तर वैदिक कालीन आर्थिक जीवन पर टिप्पणी लिखिए। उत्तर वैदिक कालीन आर्थिक जीवन पर टिप्पणी लिखिए भाई। उत्तर वैदिक कालीन आर्थिक जीवन पर टिप्पणी कैसे लिखेंगे? तो पहली बात यह है कि उत्तर वैदिक काल में कृषि देख लेते हैं कैसी होती है। फिर दूसरे नंबर पर हम क्या देखेंगे? पशुपालन, फिर गृह जो है उद्योग और व्यवसाय कुछ थे तो वो देखेंगे। तो कृषि यहाँ पर की जाती थी। उत्तर वैदिक कालीन लोगों का प्रमुख व्यवसाय का क्या था भाई? कृषि ही था। ऋग्वैदिक काल की तुलना में इस युग में कृषि में अत्यंत उन्नति देखी जाती है। उत्तर वैदिक माने होता है वेद काल के बाद की जो युग आता है वेद के बाद वाला, उसको उत्तर वैदिक काल, उत्तर माने होता है बाद में, वैदिक काल माने होता है वैदिक काल के बाद का, तो उत्तर वैदिक काल उसी को कहा जाता है। तो उत्तर वैदिक काल में क्या था, कृषि में अत्यंत उन्नति देखी जा सकती है, खेती के तरीकों में बदलाव, बीज में बदलाव, फसल, इन सभी के क्षेत्र में महत्वपूर्ण विकास भी हुआ। हल का प्रयोग यहाँ पर होने लगा था उत्तर वैदिक काल में। कभी-कभी हल इतने बड़े होते थे कि उनको चलाने के लिए बीस बैलों की आवश्यकता पड़ती थी उत्तर वैदिक काल में। फसल अच्छी उगाने के लिए खाद का प्रयोग भी उत्तर वैदिक काल में जो है देखा जा सकता है। और गेहूँ, चावल और जौ इस युग की सबसे प्रमुख फसलें जो है मानी जा सकती हैं। डॉक्टर राजबली पांडे जी ने लिखा है कि आर्यों का निवास मुख्यतः गंगा तथा सिंधु नदियों के किनारे उपजाऊ मैदानों एवं कछारों में था, जिसके परिणाम स्वरूप कृषि में निरंतर वृद्धि होती गई तथा वे लोग लोग थोड़े समय में ही बड़े समृद्धशाली और संपन्न हो जाते हैं। तो इस प्रकार से उत्तर वैदिक काल की ये कृषि वाली व्यवस्था हमने आपको बता दी। आगे पशुपालन हेडिंग डाल दीजिएगा, वो लिखिएगा कि उत्तर वैदिक काल में भी पशुपालन अर्थव्यवस्था का प्रमुख आधार माना जा सकता है। अधिक से अधिक गायों का पालना यहाँ का एक प्रकार से वैभव की निशानी मानी जाती थी। राजा किसी व्यक्ति का सम्मान उसे गायें दान करके किया करता था, जैसे कि जिसके पास ज़्यादा गाय होती थी वो धनी व्यक्ति माना जाता था। तो ये पशुपालन भी था। तीसरी विशेषता इसकी, मतलब तीसरी जो है आर्थिक जीवन की टिप्पणी एक आधार ले सकते हैं आप गृह उद्योग पर या फिर व्यवसाय पर। तो उत्तर वैदिक काल तक कृषि एवं पशुपालन के अतिरिक्त भी अनेक व्यवसायों की उन्नति हो चुकी थी। तत्कालिक साहित्य से जुलाहे हो गए, सुनार हो गए, कुम्हार हो गए, लोहार, चम, चर्मकार और रथकार, मछुए, नर्तक, ये अनेक व्यवसाय जो थे उसकी जानकारी हम हम लोगों को प्राप्त होती है उत्तर वैदिक काल में। इसके अतिरिक्त ज्योतिषी हुआ करते थे, वैद्य हुआ करते थे, नाई हुआ करते थे, इन सभी का उल्लेख भी मिलता है, किंतु इनको समाज में हेय दृष्टि से देखा जाता था। ज्योतिषी को, वैद्य को, नाई को, इन सभी को, और जो भी और और तमाम सारे लोग हमने बताए, इन सभी के बारे में हेय दृष्टि से देखा जाता था। उत्तर वैदिक कालीन आर्यों को धातुओं का व्यापक रूप से ज्ञान भी था, जिसके कारण से उनका आर्थिक जीवन अत्यंत समृद्ध हो गया था। और इस काल में लोगों को सिर्फ सोने व अयस अर्थात लोहे की ही नहीं, चांदी की भी, तांबे की आप देखेंगे, टिन की और शीशे की कई धातुएँ जो है, इन सभी की जानकारी इनको थी और वे उनका उपयोग भी किया करते थे उत्तर वैदिक काल के लोग। और धातुओं का आभूषण बनाते थे, हथियार बनाते थे, औजार बनाते थे और उन्हीं में अपना प्रयोग किया करते थे जो है धातुओं का। तो इस प्रकार से लिख सकते हैं उत्तर वैदिक कालीन आर्थिक जीवन पर आप टिप्पणी लिख सकते हैं। ओके, यहाँ से आपको केवल पाँच प्रश्न करने के बाद भी ध्यान रखेंगे। ओके, आगे हम समझते हैं और भी मुद्दों को। अगला प्रश्न आपके समक्ष आ चुका है मेरे प्यारे दोस्तों।
अगला प्रश्न आप सभी लोग देखेंगे फटाफट से। अगला प्रश्न आपके समक्ष है, छठवां नंबर प्रश्न आपके समक्ष है, नदियों के किनारे सभ्यताओं के उदय के क्या कारण थे? नदियों के किनारे सभ्यताओं के उदय के क्या कारण थे? तो पहला कारण ये था मेरे प्यारे दोस्तों कि नवपाषाण काल में मनुष्यों ने खेती करना सीख लिया था। अब उसके लिए किसी स्थान पर अस्थायी रूप से रहना आवश्यक हो गया। इसके लिए उसे किसी ऐसे स्थान की तलाश थी जहाँ उसे खेती के लिए पर्याप्त भूमि मिल सके। नदियों की घंटियाँ जो है घाटियाँ इस दृष्टि से उपयुक्त थीं क्योंकि नदियाँ जो थीं वो अपने दोनों किनारों पर उर्वरा मिट्टी गिराती जाती थीं, जिससे धीरे धीरे वह भूमि उपजाऊ होती जाती थी। क्योंकि अब खेती मनुष्य की प्रधान जीविका बन चुकी थी, अतः चारों ओर से वह इन्हीं नदियों की घाटियों की ओर खिंचाया। जहाँ जहाँ भी मनुष्य था वो सभी लोग नदियों के किनारे किनारे बसने लगे ताकि वहाँ पर जल की सुविधा उपलब्ध हो सके। दूसरा जो है इसका कारण ये था कि इस समय तक जो है मनुष्य मकान बनाने की सोचने लगा था। मकान बनाने के लिए मिट्टी की आवश्यकता थी जिससे मिट्टी बनाई जा सके। नदी घाटियों में इस प्रकार की मिट्टी भी उपलब्ध थी जो कि चिकनी मिट्टी थी और उससे बढ़िया चीज़ बनती थी। नदियों की घाटियों में तांबा हो गया, लोहा हो गया, टीना हो गया, इन सभी धातुओं की खाने भी जो है देख सकते थे। और धातु का उपयोग सभ्यता के विकास के लिए अधिक सहयोगी था उस समय। तीसरी ये बात थी नदियों के किनारे बसने की कि नदियों के किनारे से दूरस्थ भूमि पर खेती करने के लिए सिंचाई की आवश्यकता थी और यह सुविधा नदियों से नहरें मिल निकाल करके प्राप्त की जा सकती थी। किंतु मतलब कि और कृषि के साथ ही मनुष्य ने पशुपालन का काम भी सीख लिया था। नदियों की घाटियों में उसे अपने पालतू पशुओं के चरने के लिए घास मिल जाती थी और उसकी कोई कमी नहीं थी घास की, और साथ ही साथ उनको पीने के लिए पानी की जो है व्यवस्था हो जाती थी। और चौथी बात इसकी ये है कि घाटियों की जलवायु समशीतोष्ण होती थी, जिसमें मनुष्य कठिन परिश्रम करके मतलब थकता नहीं था और कर सकता था, और उसका जो है माहौल अच्छा बना रहता था नदियों के किनारे। और ऐसी सभी मतलब ऐसी जलवायु सभी ऋतुओं में मानव शरीर और श्रम के अनुकूल थी। नदियों के निरंतर प्रवाह के ने मनुष्य के को आवागमन और यातायात के कष्टों को दूर करने का विश्वास भी दिलाया। नाव द्वारा वे यात्रा भी कर सकते थे और भारी भारी एक मतलब भारी भारी सामान एक दूसरे मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया करते थे। इस प्रकार से कई चीज़ें हुआ करती थी। तो ये चीज़ें इसलिए नदी के नदी किनारे वहाँ पर जो है क्या बसाएगा, लोग बसे। अगला प्रश्न है, मिस्र की कला पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। मिस्र की कला पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। बढ़िया प्रश्न है। तो एक व्यक्ति हैं स्वयं, स्वयं कहते हैं कि मिस्रवासी महान निर्माता थे, कला के क्षेत्र में उनकी उपलब्धि महान थी। मिस्री सभ्यता के सबसे बड़ी विशेषता उसकी कला थी और बिल डूरेंट कहते हैं कि यह किसी भी आधुनिक राष्ट्र की कला से श्रेष्ठ थी। एक मात्र यूनान की कला की बराबरी मतलब ही बराबरी इसकी बराबरी कर सकती थी। तो एकमात्र यूनान की कला ही मिस्र की कला की सब बराबरी कर सकती थी, ऐसा आ, कौन कहता है? बिल डूरेंट महोदय कहते हैं। ओके, इसकी सबसे पहले हम स्थापत्य कला आपको बताएंगे, उसके बाद में मूर्ति कला, उसके बाद में चित्रकला। तो भाई स्थापत्य कला देखते हैं किस प्रकार से थी मिस्र की। तो स्थापत्य कला में बात की जाए तो मिस्त्री कलाकारों ने अपने भवनों एवं मंदिरों को विशाल रूप प्रदान किया था। यहाँ पर उनकी स्थापत्य के सर्वोच्च नमूने जैसे कि पिरामिड हो गया, और ये विशाल पिरामिड मिस्र के फारोहाओं की समाधियाँ हैं। ये भीतर से अलग अलग कमरों में बटे हुए हैं, जिसमें मानव उपयोग की सभी आवश्यकताएं जो आवश्यक और आरामदायक सामग्री उसमें रख दी जाती थी। और एक कक्ष में बहुत सुरक्षित रूप से मसाले से युक्त ताबूत जो है बंद फाराओ अर्थात फरोहा का मृतक शरीर अर्थात मम्मी, मृतक शरीर मम्मी कहलाता था, और जो है ताबूत बंद जो है फराओ कहा जाता था उसको, इसको एक शब्द में फरोहो कहा जाता है, फरोहा। तो पिरामिडों में जो है खफ द्वारा गीजा में बनवाए गए पिरामिड सर्वाधिक महत्वपूर्ण जो है बताए गए हैं। तो ये बात यहाँ की स्थापत्य कला इस प्रकार से थी। मूर्ति कला कैसी थी भाई, इसको जान लेते हैं। तो मूर्ति कला की बात की जाए तो मिस्र जो है, जो मिस्र के कलाकार थे उन कलाकारों ने अपनी छेनी से पत्थरों तथा धातुओं को तराश करके देवताओं, फरोहाओं तथा पशुओं की आकृतियाँ बना करके भव्य मूर्ति का विकास भी किया था। और बैठी मुद्रा में बनी सर्वोत्तम खेफरे और हेपसेप भी जो है, है। और ख़ास करके बात की जाए खड़ी मुद्रा में बनी मूर्तियों में जो है रानोफर पुजारी की मूर्ति उल्लेखनीय है। खेफरे अर्थात गीजा के पिरामिड के सामने स्थित विशाल जो है स्फिंक्स अर्थात नरसिंह मूर्ति भी बनाई गई है। और विशाल मतलब विश्व की विशालतम मूर्ति जो कि है नरसिंह मूर्ति। और इस मूर्ति का शरीर सिंह का है और सिर जो है किसका भाई, मूर्ति का शरीर जो है सिंह का है और सिर जो है उसमें मानव का है। थर्मोस तृतीय और रमेसिस द्वितीय की कठोर पाषाण निर्मित मूर्तियां आकाश को स्पर्श करती हुई प्रतीत होती हैं। अबू सिम्बेल जो मंदिर है उस मंदिर में उदित होने होते हुए सूर्य की मूर्ति तथा जो है अमेन होटेप तृतीय के समय में बनी शेरों की मूर्तियां भी यहाँ पर अद्वितीय हैं। और ये मूर्ति कला की बात बता सकते हैं। और तीसरा आपका चित्रकला है, ये समझ लेते हैं। तो मिस्री चित्रकला के नमूने जैसे मंदिरों में देखेंगे आप, पिरामिडों में और भवनों के अंदर जो है दीवारों पर विभिन्न रंगों से बने चित्रों के रूप में हमको मिलते हैं। और मिस्री जो चित्रकार हुआ करते थे, इन चित्रकारों के ने युद्धों के दृश्य, पशु पक्षियों के चित्र और मानव जीवन की विचित्र झांकियों और देवताओं की विविध कल्पनाओं तथा मृतक संस्कारों के चित्र जो है बनाते थे ये लोग। रानी हेपसेप थुट चित्रकला में खुद भी निपुण थी और मिस्री चित्रकारों की कला में प्राकृतिक सौंदर्य के अधिक दर्शन यहाँ दिखाई पड़ते हैं। तो ये ऐसा आप लिख सकते थे, कोई दिक्कत की बात नहीं थी। अगला प्रश्न आठवां नंबर प्रश्न है, हम्बुराबी कौन था, उसकी विधि संहिता का उल्लेख कीजिए। प्रश्न बड़ा ही अच्छा है। हम्बुराबी के बारे में पूछ रहा है कि हम्बुराबी कौन था भाई, हम्बुराबी कौन था, उसकी विधि संहिता क्या थी, इसके बारे में बताएं। तो जो है सिन बोल जो है मुबालित ने के बाद जो है उसके पुत्र हम्बुराबी जो है, हम्बुराबी के पिता का नाम क्या है, सिन मुबालित इसके पिता का नाम है। तो उनके बाद में हम्बुराबी शासनकाल की गद्दी पर बैठा। बेबुल बेबीलोनिया के इतिहास में सर्वाधिक महत्वपूर्ण जो है माना जाता है हम्बुराबी व्यक्ति जो है। तो इस बेबुला बेबीलोनिया का है कौन, हम्बुराबी। और अपने शासनकाल के जो है प्रथम पाँच वर्षों में हम्बुराबी ने कई सामरिक अभियान करते करके अतिरिक्त सुधार किया, सैन्य बल में वृद्धि करी, मंदिरों के निर्माण जो है कार्य में लगातार ही व्यस्त रहा और इसके बाद छठे वर्ष में अभियान प्रारंभ कर दिया अपने राज्य के। और शासनकाल के तीसरे मतलब कि तीसरे वर्ष हम्बुराबी ने दूसरा सफल अभियान प्रारंभ किया और इस प्रकार एक महान विजेता के रूप में ख्याति अर्जित कर दी। और इसकी एक जो है रचना मतलब जो है इसकी एक जो है लिपि में इन्होंने विधि जो है विधि संहिता को बनाया। तो उसके बारे में विधि संहिता इसकी देखते हैं क्या क्या है भाई। तो लगभग ढाई मीटर ऊंचे पाषाण स्तंभ पर हम्बुराबी ने कीलाक्षर लिपि में विधि संहिता को उत्कीर्ण करवाया था और हम्बुराबी की विधि संहिता के नाम से वो पूरे के पूरे संसार में विख्यात है। और इसमें हम्बुराबी की जो विधि संहिता है उसमें छत्तीस सौ पंक्तियाँ कितनी हैं, छत्तीस सौ पंक्तियाँ। तो आपसे पूछेगा हम्बुराबी की विधि संहिता में कितनी पंक्तियाँ हैं, तो छत्तीस सौ पंक्तियाँ हैं। ओके, बात ध्यान रखेंगे। और हम्बुराबी की विधि संहिता को बेबीलोन नगर के जो है मर्दुक देवता के मंदिर में मंदिर में इसलिए स्थापित किया गया था जिससे उसकी रचना के मूल में दैवी प्रेरणा का मूल दिखाई पड़े। और इस संहिता को पढ़ने का श्रेय हेनरी जो है लारेंसन को गया। तो आपसे पूछेगा जो हम्बुराबी ने विधि संहिता का निर्माण लिखवा शिलालेख करवाया था तो उसको पढ़ने का कार्य सबसे पहले किसने किया है, तो जो है हेनरी रॉलिंस महोदय ने किया है। इसकी विधि संहिता की कुछ विशेषताएं थी, उसके बारे में आपको बता दे रहा हूँ। पहली विशेषता ये है कि राष्ट्रद्रोह या अपराध के मामले में गवाहों को धमकाने वाले को मृत्युदंड विधान दिया गया है इस जो है विधि संहिता में। दूसरी बात इसमें कही गई है कि मंदिर से चुराए गए पशु के चारे को उसके मूल्य का तीस गुना जुर्माना के रूप में देना पड़ेगा। और यदि वही पशु किसी निम्न वर्ग के व्यक्ति को चोरी करता मतलब कि चोरी गया हो क्या मतलब कहने का ये है कि किसी वही पशु मतलब जिस मंदिर को मतलब कि पशु के चारे को अगर आ, किसी कोई व्यक्ति चुरा लेता है तो मूल्य का तीस गुना जो है उसको जुर्माना देना पड़ता था। और यदि पशु वही पशु किसी निम्न वर्ग के व्यक्ति का चोरी गया हो आ, तो चोर को उसके मूल्य का मात्र दस गुना जुर्माना देकर ही मुक्त हो सकता था। अगर उसका चारा चुराता है पशु का कोई तो उसका तीस गुना देना पड़ेगा। लेकिन अगर वही कोई जो है निम्न वर्ग का कोई व्यक्ति है, उसका कोई पशु है और उस पशु को कोई व्यक्ति चुरा लेता है, मतलब पशु को जो अगर चुरा ले तो उस दस ही गुना मात्रा देकर के फुर्सत पा जाएगा। और लेकिन अगर चारे को चुराएगा तो तीस गुना देना पड़ेगा, उसमें लिखा था। और तीसरी विशेषता इसकी ये थी कि रजत स्वर्ण और जो है रजत स्वर्ण दास वृक्ष और मेख एवं गर्दभ मतलब गधा आदि के क्रय विक्रय हेतु अनुबंधन पत्र और साक्ष्य आवश्यक था। इसके अभाव में चोरी का अपराध समझ करके दंडनीय माना जाता था। ठीक, तो कोई साक्ष्य होना चाहिए कि अगर आप रजत अर्थात चांदी, सोना या फिर कोई दास जो है और कोई जो है आप गधे को या फिर किसी भी जो है चाहे किसी भी चीज़ को अगर आप बेच रहे हैं तो क्रय विक्रय करते समय कोई दस्तावेज आपके पास होना चाहिए। अगर नहीं है दस्तावेज, आपने क्या खरीदा, कैसे खरीदा, किससे खरीदा, अगर आपके लिए कोई साक्ष्य नहीं है तो आपको दंड देना पड़, मतलब कि दंड आपको मिलेगा। चौथी बात इसकी ये थी भाई कि ऋण लेने वाले तीन वर्ष तक साहूकार की सेवा में अपनी पत्नी, पुत्र और कन्या देने पर ऋण मुक्त हो सकते थे। ये बात अगर तीन साल तक अपनी कन्या को, अपनी पत्नी को, अपने पुत्र को साहूकार के यहाँ पर उसकी सेवा में लगा दिए तो जो है वो अपने कर्जे से मुक्त हो जाया करते थे। पांचवी बात इसकी थी विधि संहिता की कि पति और पत्नी को अवज्ञा, संपत्ति के दुरुपयोग, मूर्खतापूर्ण आचरण करने तथा बाहर रहने पर तलाक दे सकता था। अगर पत्नी जो है पत, पत्नी जो है तो क्या बताया हमने, अगर जो है कोई पति पत्नी है और पत्नी जो है अगर पति की आज्ञा नहीं मानती है, संपत्ति का दुरुपयोग करती है, मूर्खतापूर्ण आचरण करती है या जो है बाहर रहती है जाकर के, या पति ऐसा करता है तो उसमें क्या करता था भाई, तलाक दे सकते थे दोनों एक दूसरे को। पति द्वारा दूसरा विवाह करने पर प्रथम पत्नी उसकी दासी के रूप में रह सकती थी, ऐसा इसमें बताया गया था। अगर पति जो है दूसरा विवाह कर जो है करने पर अगर दूसरा विवाह कर लेता था तो पहली पत्नी जो थी वो उसकी दासी बन करके रह सकती थी। इस प्रकार से व्यवस्था इसमें जो है इसकी विधि संहिता में बताई गई थी हम्मुराबी के। और छठवीं विशेषता इसकी ये थी भाई कि ऐसे पुत्र का हाथ काट लिया जाता था जो अपने पिता को चोट पहुंचाए। अगर कोई पुत्र अपने पिता को चोट पहुंचाता था तो उसका हाथ काट लिया जाता था। सातवीं बात इसकी ये थी कि शल्य क्रिया में मतलब कि अगर शल्य क्रिया हो रही, चिकित्सा कोई हो रही है, उसमें चिकित्सक की लापरवाही से यदि रोगी की मृत्यु हो जाती, कोई डॉक्टर है और उस समय का वो चिकित्सा कर रहा है, कोई डॉक्टरी कर रहा है और उसने लापरवाही बरती और लापरवाही से अगर कोई कोनो रोगी की मृत्यु हो जाती है तो इस स्थिति में या उसका कोई अंग भंग हो जाता है तो इस स्थिति में क्या होता था, चिकित्सक का हाथ काट लिया जाता था। मतलब जो डॉक्टर होता था उसका हाथ काट लिया जाता था। तो ये विधि संहिता थी किसकी भाई, हम्मुराबी की, जो कि हमने आपको बता दी। ओके, तो ऐसे आप बता सकते थे। अगला प्रश्न है इसमें नौवां नंबर प्रश्न है भाई, जिगुरत पर एक टिप्पणी लिखिए। एक प्रश्न क्या है, जिगुरत पर एक टिप्पणी लिखिए। जिगुरत क्या है भाई, जिगुरत क्या है, इसको समझते थोड़ा सा। जिगुरत के बारे में आपको बता दिया, जिगुरत क्या है। तो सुमेरियन नगरों के प्रमुख केंद्र मंदिर माने जाते थे। कौन भाई, मंदिर माने जाते थे। अतः यहाँ के वास्तुकारों ने मंदिरों का निर्माण किया। <coughs> सॉरी, ठीक है, क्या बताया भाई जिगुरत के बारे में। तो जिगुरत जो है एक प्रकार से क्या है भाई, आ, मंदिर को ही जिगुरत माना जाता था और वास्तु मंदिरों का निर्माण यहाँ के लोगों ने किया। मंदिर जो थे जो है ये सुमेरियन नगरों के केंद्र में माने, मतलब केंद्र माने जाते थे। और मंदिर चारों ओर से प्राचीर से घिरे हुआ करते थे, जिसमें मंदिर के अतिरिक्त भंडार गृह था, कार्यालय भी उसी में जो है बना दिया गया था। और इस भवन में जिगुरत नाम एक भवन में अर्थात इस मंदिर में, तो इस भवन का समूह मतलब कि सर्वश्रेष्ठ भवन को, मतलब इस भवन समूह का सर्वश्रेष्ठ भवन को जिगुरत कहा जाता था। जिगुरत शब्द का अर्थ होता है पर्वत निवास। कुछ विद्वानों के मतानुसार पर्वतीय प्रदेश के निवासी होने के कारण ही सुमेरियनों में जिगुरतों के अवशेष बहुत कम मिलने के से हम उनके आकार प्रकार के विषय में निश्चित रूप से ज्ञात नहीं कर पाते हैं। उर तथा निप्पुर नगरों की खुदाइयों में जिगुरत के अवशेष मिलते हैं, जिसमें उनके आकार प्रकार और ख़ास करके इनके इसी के विषय में हमको जानकारी मिलती है। प्रोफेसर बोली तथा एक व्यक्ति है कोल्डीवी, तो इन दोनों ने जिगुरतों के अवशेषों का अध्ययन करके बताया कि जिगुरत जो होते थे एक घनाकार भवन होते थे, जिनका निचला भाग ऊपरी भाग की अपेक्षा चौड़ा होता था। निप्पुर के जिगुरत का बाहरी भाग पक्की ईंटों द्वारा बना हुआ था। जिगुरत के जो आगे वाला भाग होता था उसमें तीन सोपान हुआ करते थे, जो कि 150 फुट ऊंचे थे, किंतु जिगुरत में जो है समतल छज्जे होते थे। सबसे ऊपर वर्गाकार मंदिर रहता था, जिसमें एक खुला प्रांगण था और उसके पीछे देवस्थान बनाया जाता था, उसमें देवता निवास किया करते थे। क्रोमर का मत है कि जिगुरत स्वर्ग तथा पृथ्वी और मनुष्य का देवता के बीच की एक कड़ी के रूप में जाने जाते थे।
और इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जुगरत जो होता था मनुष्यों का देवताओं से संपर्क स्थापित करने के सबसे बड़े माध्यम थे, मतलब एक ऐसा भवन जो कि देवता और मनुष्य के बीच में संबंध स्थापित करे। कालांतर में दूसरी सेमेटिक सभ्यताओं में भी इसी प्रकार के धार्मिक भवनों का निर्माण किया गया। जिगुरत सुमेरियन वास्तुकला का सर्वोच्च नमूना माना जा सकता है। तो ये जिगुरत था, मतलब जिगुरत माने एक प्रकार से क्या है भाई, मंदिर, जैसे हिंदुओं में मंदिर होता है, मुस्लिम में मस्जिद, उसी उसी प्रकार से इसमें क्या होता था भाई, इसमें आपका जिगुरत था। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। तो इस प्रकार से इतने प्रश्न हमने आपको बता दिए, दस लघुत्तरीय और मतलब कि इसमें हमने आठ लघुत्तरीय प्रश्नों को बताया और आ, हमने इसमें दस जो है आपको अति लघुत्तरीय प्रश्नों को बताया। और अब हम चलते हैं मेरे प्यारे दोस्तों दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों पर। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आपको केवल दो करने हैं, ये बात भी आप ध्यान रखें, केवल दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं। पाँच सौ शब्दों में एक प्रश्न के उत्तर देना है, खंडसा से ऐसे ही आपको देगा प्रश्न। दीर्घ उत्तर टाइप के प्रश्न इनको आप लोग देख लीजिएगा। मैं जल्द ही इन पर वीडियो बनाने का प्रयास करूंगा। इन प्रश्नों को अगर आपकी सीरीज में है तो पढ़ लीजिएगा, बड़ा लंबा लंबे लंबे प्रश्न है तो इनको बताने में आपको शायद उतनी ज़्यादा जो है समझ में ना आए, तो ये बात ध्यान रखेंगे। प्रश्न क्या है, प्राचीन भारतीय संस्कृति के साहित्यिक स्रोतों का वर्णन कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, इसको पढ़ लीजिएगा, हमने पढ़ा दिया, पढ़ लीजिएगा इसको, ये वीडियो पड़ी हुई है चैनल पर, प्लेलिस्ट में मिल जाएगी आपको। अगला प्रश्न है, हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो से प्राप्त पूरा अवशेषों का वर्णन कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको भी पढ़ लीजिएगा। ओके, अगला प्रश्न वही आप देख लीजिएगा, बारहवां नंबर प्रश्न जो है, सुमेरियन साहित्य कला एवं स्थापत्य की विवेचना कीजिए। ये सारे के सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं और परीक्षा में लगातार जो है पूछे गए हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में आपके मिलेंगे, तो आप लोग इन प्रश्नों को जरूर तैयार कर लीजिएगा, एग्जाम्स में आएंगे। ओके, अगला प्रश्न है, तेरहवां नंबर प्रश्न है, मिस्र नील नदी का वरदान है, समीक्षा कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो आना ही आना एकदम से तय है। और वहीं अगला प्रश्न है आपके समक्ष चौदहवां नंबर, सांग युगीन चीनी सभ्यता के राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक दशा का वर्णन कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो ये भी प्रश्न आपका आ सकता है। तो इस प्रकार से आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा, जिनकी परीक्षा होनी है उनके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ओके, और आपको बता दूं कि एक वीडियो आपके समक्ष ये आई होगी, अगर आप लोगों ने इस वीडियो को नहीं देखा देख लीजिएगा। इसमें हमने कम समय में कैसे तैयारी करें इसको लेकर के हमने बता दिया है, तो आप इस वीडियो को अवश्य देख लीजिएगा। ओके, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार दुलार बनाए रखिएगा। ये प्रश्न आपके इंपॉर्टेंट है, इनको तैयार कर लीजिएगा। ये इतना ये इंपॉर्टेंट है आपके और इतना ये इंपॉर्टेंट है। ओके, चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार दुलार हमेशा से बनाए रखिएगा। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद। आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखने का प्रयास करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। प्रत्येक व्यक्ति दस व्यक्तियों के पास वीडियो को शेयर करेगा, लाइक करवाएगा, सब्सक्राइब करवाएगा दस व्यक्तियों से चैनल को। चलिए धन्यवाद आप सभी को, बहुत बहुत धन्यवाद।